कल मैंने एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि गिलबर्ट बर्ण जो है होर्हे मासविडल के कपड़े फाड रहा है यानि कि गिलबर्ट बर्ण का कहना ये था कि होर्हे मासविडल फट्टू है सिधा उन्होंने कहा कि वो फट्टू है मैंने तीन चार बार फाइट जो है UFC को कहा कि fix करा दो मासविडल के साथ मैं उसे तीन चार थपड़ चक्टू लगाना चाहता हूँ लेकिन UFC वालों की मजबूरी नहीं समझ पा रहा था होरे मासविडल और होरे मासविडल का हर बार ये था कि हाँ मैं फाइट करूँगा लेकिन जब मौका आता था पेपर के उपर साइन करने का तो वहाँ पर वो मना कर देता था और एक साल हो गया होरे मासविडल को बच्चते हुए मुझ से ये कहा था गिलबर्ट बर्न ने और मैंने आपको वीडियो बना कर भी बताया था कि इतनी बेज़ती होने के बाद होरे मासविडल कुछ ने कुछ तो कह ये गाई तो यहाँ पर एक प्रेस कॉन्फरेंस की होरे मासविडल ने होरे मासविडल ने सबसे पहले ये कहा कि गिलबर्ट बर्न is a little bitch वो एक कुत्ता है वो कुत्ते की तरह भोकता रहता है और Gilbert Burn को भोकने के अलावा कुछ नहीं आता है यहां पर Gilbert Burn के बारे में तीन चार बाते और गई यह कहा कि यह एक नंबर का जूठा है UFC से जाकर पूछो Hunter Campbell से क्योंकि Hunter Campbell जो है वो फाइट को फिक्स करता है मैच मेकिंग करता है UFC के लिए तो होरे मासविडल ने कहा कि Hunter Campbell से पूछो ना मैंने सितंबर ना मैंने अगस्थ ना मैंने एक्टूबर यानि कि जो तुम यह बोल रहे हो कि तीन चार बार फाइट फिक्स हुई और मैंने मना कर दिया एन मोमेंट पर तो ऐसा बिलकुल हुआ है नहीं मैंने तो पूरे एक साल से UFC को क्लियरली बता रखा है कि मेरा लीगल केस चल रहा है कोबी कोविंटन के साथ और कोर्ट के अंदर ही मैं इतना उलजा हुआ हूँ कि तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख तारीख मिलती जा रही है लेकिन इंसाफ नहीं मिल रहा मिलोर्ड इसलिए मैंने तो फाइट कभी एकसेप्ट ही नहीं की थी लेकिन हाँ तुम्हें बता देना चाता हूँ कि अब मेरा ये केस सेटल होता हुआ दिखाई दे रहा है और मैं गिल्बर्ट बंस का मुबंद करना चाता हूँ और मैं उसको जो है फाइट के अंदर हराना चाता ऐसा बिल्कुल नहीं है मैं गिल्बर्ट बंस से लड़ने के लिए तयार हूँ रिंग के अंदर भी और रिंग के बाहर भी जहां वो चाहे और हां रही UFC के अंदर फाइट करने की तो मैं UFC लंदन के अंदर फाइट करना चाता हूँ गिल्बर्ट बंस से दम है तो पेपर के उपर साइन कर दो मैं तैयार हूँ अब ये UFC लेंडन वही कार्ड है जहाँ पर कमारू उज्मन की और लियोन एडवर्ड की जो फाइट होगे ट्रिलोजी वही पर जो होरहे मास्विडल और गिलबर्ट बन की फाइट हो सकती है क्योंकि यहाँ पर होरहे मास्विडल ने कह दि आइटलिस जिस तरीके से Gilbert Burn ने जिस तरीके से बेज़ती की जिस तरीके से XYZ बाते बोली जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताई भी उसका response दे दिया है और यहाँ पर चांस यही बन रहे हैं कि यहाँ पर हमें तीन fight UFC London में तगडे वाली देखने को मिल सकती हैं पहली fight तो फिक्स है लियोन एडवर्ड और कमारू उजमन की ट्रिलोजी उसके बाद हमें कोबी कोविंग्टन और हमजद चिमाय उसकी कोमेन इवेंट देखने को मिलेगी और उस फाइट कार्ड में एक फाइट ये भी एड़ हो सकती है गिल्बर्ट बंस वर्सिस होरे मासुडल इन दोनों फाइटर्स के अंदर से आपको जीता हुआ कौन दिखाई दे रहा है गिल्बर्ट बं या होरे मासुडल बातों की लड़ाई में तो दोनों बराबर चल रहे हैं लेकिन रिंग के अंदर कौन जीतेगा ये आप लोग मुझे बताएंगे नीचे कमेंट बोक्स मे से रिलेटेड आपको चाहिए और हमारा UFC होट बोक्स हिंदी का चैनल दीरे दीरे ग्रो कर रहा है इसकी स्पीड बढ़ाईए लाइक कीजिए वीडियो को कमेंट जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए जल्दी से कीजिएगा और नीचे कमेंट बोक्स में मुझे सारी चीजों के आंसर दीजिए कि कौन जीत रहा है और इन दोनों की आपस में यह नौक जोक आपको कैसी लग रही है टेक केर